आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यूनिक सी है क्योंकि ये जो रेसिपी आप देख रहे हैं इसे हमने बनाया है रात के बचे हुए चावलों से। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है फ्रेंड्स, पूरी की पूरी वॉच कीजिएगा और रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी चावल लिए हैं जो कि रात के बचे हुए राइस हैं। अब हम यहाँ पर ले लेंगे एक मिक्सर जिसमें हम इन चावलों को बस सिंपली डाल देंगे। तो एक कटोरी चावल से बहुत सारे नाश्ते के पीसेस यहाँ पर हम बनाकर रेडी करेंगे। तो फिर आपसे कह रही हूँ कि वीडियो पूरी देखिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है आपको ये वीडियो। इसके साथ ही आधा कप आपको सूजी लेनी है जो कि होगी दो बड़े चम्मच। इसके साथ ही हम डालेंगे दो हरी मिर्च जो कि स्वाद अनुसार है, आपको जितना तीखा पसंद है आप उस हिसाब से इसमें डालें। थोड़ा सा पानी डालें और इससे ग्राइंड। आप देख सकते हैं इसका बढ़िया सा हमने एक स्मूथ सा पेस्ट बना करके रेडी कर लिया है।
कर
अब हमें ले लेना है एक बाउल और जो हमने इसका एक बैटर सा बनाया है ना, इसे हम इसमें निकाल लेते हैं और जो एक्सेस बचेगा वो पानी डालकर हम सारा का सारा इसी में डाल देंगे। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम फ्लूई है, बिल्कुल लिक्विडी कंसिस्टेंसी है इसकी। अब इसमें मैंने नमक डाला है चुटकी बराबर और उसके साथ ही मीठा खाने वाला सोडा हम इसमें डाल रहे हैं। सोडा डालने के पास एक चम्मच या थोड़ा सा पानी आप सोडे के ऊपर डाल दें, इससे ये सोडा है एक्टिवेट हो जाता है बहुत ही जल्दी। आप यहाँ पर इनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सिंपली आप इसमें आधा सैशे इनो का इस्तेमाल करें और आप बनाने जा रहे हो तभी इनो या सोडा डालें, उससे पहले बिल्कुल भी ना डालें।
जैसे ही इसे
अब यहाँ पर एक पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, तो एक चम्मच के करीब ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो आधा चम्मच के करीब इसमें जीरा डाल दिया है, खाने वाला जीरा। अब इस जीरे को हम अच्छे से चटकने देंगे और जो हमने घोल बना के रखा था चावल का रात के बचे हुए और हमने इसमें सूजी डाली थी, ये घोल हम इसी में डाल देंगे। यहाँ पर देखिए इस घोल को हमने डाल दिया है और गैस की फ्लेम हमने यहाँ पर मीडियम रखी है। फ्लेम पर हम इसे चलाते हुए भुनेंगे।
अब मीडियम
फ्रेंड्स मेरी बीच की क्लिप यहाँ पर मिस हो गई है तो मैंने आपके साथ शेयर नहीं करी है, लेकिन इसे मैंने पाँच मिनट तक चलाया था तो जब जाके इसकी जो कंसिस्टेंसी थी इस तरह की हुई है और पाँच मिनट चलाने के बाद ऐसी कंसिस्टेंसी मिली है। अभी हम इसको और ज़्यादा इसी तरह से चलाते रहेंगे। अभी आप देखेंगे कि ये बिल्कुल सिमट के एक जगह पर आ जाएगा। तो लगातार चलाते हुए आप इससे इसी तरह से मिक्स करते रहें और आप देख रहे हैं कि कंसिस्टेंसी इसकी काफ़ी ज़्यादा थिक होना शुरू हो गई है। तो इसी तरह से लगातार मैंने इसे चलाते रहा है और देखिए चलाते चलाते अब हमें इसकी जो कंसिस्टेंसी है बस इतनी ही चाहिए है।
अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और आप इसे आधे घंटे के लिए ठंडा होने के बाद ये कुछ ऐसा हो जाएगा। हमने इसमें सूजी डाली थी ना, इसलिए ये सूजी अच्छे से जब सेट होती है ना तो इस तरह से कड़क हो जाती है। अब हाथों पर हमने हल्का सा ऑयल लेकर इसे अच्छे से इस तरह से एक पेड़े की शक्ल दे दी है। तो अब हमें क्या करना है, सरफेस पे थोड़ा सा आटा डस्ट करना है या मैदा आप डस्ट कर सकते हो, कोई भी आपको प्लेन फ्लावर यहाँ पे डस्ट कर लेना है। इसके बाद जो पेड़ा हमने बनाया था इसे इसके ऊपर रख के अच्छे से हाथों से प्रेस कर लेना इस तरह से। इसके बाद हम बेलन से इसे अच्छे से बेलेंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना है ये थोड़ा सा स्टिकी होगा, इसलिए बहुत हल्के हाथ से आपको मैदा डस्ट करके या आटा डस्ट करके इसे बेलना है। तो इसकी हम एक पतली सी रोटी बेलेंगे, बहुत पतली नहीं, जैसे हम नॉर्मल फुल्का बनाते हैं ना, इस तरह की आपको इसकी एक रोटी बेल लेनी है। तो आप देखेंगे हमने इसकी रोटी बेली है। बस रोटी को हमें इतना ही बेलना है। अब ले लेना है एक पिज़्ज़ा कटर, या आपके पास नाइफ़ हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर तेज़ चाकू का ही इस्तेमाल करना है। इसकी साइड हमने कट कर दी है। अब हम इसकी सीधी सीधी सी स्ट्रिप्स कट कर लेंगे। ये देखिए, आप देख रहे हैं हमने दो दो इंच की यहाँ पर इसकी स्ट्रिप्स कट कर ली हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से बराबर करेंगे और इसकी साइड्स भी हम निकाल देंगे। हमें बेसिकली यहाँ पर एक स्क्वायर शेप का यहाँ पर ये रोटी को देना है। तो देखिए हमने इसे एक स्क्वायर शेप में अच्छे से कट कर लिया है और इसके जो एजेस निकले हैं ना वो हम बाद में फिर से रीयूज़ कर लेंगे। फिर से मुझे यहाँ पर थोड़ा सा लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और कट कर दिया है और अब इसको हमें चौकोर शेप में इस तरह से कट कर लेना है। तो देखिए तीन हिस्सों में हमने इसे डिवाइड किया है और ये देखिए यहाँ पर जो हमें हमारे नाश्ते के लिए शीट्स हैं ये मिल चुकी हैं। तो रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर अब तक पसंद आ गई है तो वीडियो को लाइक कर दें, इन्फॉर्मेटिव लगती है तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दें। तो देखिए एक बाउल ले लिया है हमने, इसमें हम स्टफिंग रेडी करेंगे। तो सबसे पहले बारीक कटा हुआ हमने प्याज ले लिया है, जो कि मैंने आधा प्याज लिया था एक बड़े साइज का। उसके साथ ही हमने यहाँ पर लिया है शिमला मिर्च, जो कि हरे वाली है, इसे बारीक कट कर लिया था। इसके साथ ही टमाटर ले लिया है, जिसके सीड्स हमने निकाल के इसे इस्तेमाल किया है। इसके बाद हम इसमें ग्रीन चिलीज ऐड कर रहे हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, चाहे तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीज़। चीज़ तो सभी को पसंद आता है, स्पेशली बच्चों का तो चीज़ फेवरेट होता है। तो यहाँ पर हम एक कप मोज़रेला चीज़ ले रहे हैं, इसमें बहुत ही अच्छा चीज़ पुल आता है, इसलिए आप इसी चीज़ का इस्तेमाल करें, ना हो तो आप नॉर्मली चीज़ भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल रहे हैं, यानी कि मिक्स हर्ब्स डाल दिया है हमने इसमें। इसके बाद ले रहे हैं चिली फ्लेक्स, तो चिली फ्लेक्स हम यहाँ पर आधे चम्मच के बराबर इसमें डाल देते हैं। उसके बाद काली मिर्च का पाउडर लिया है वन बाई फोर टी स्पून, थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं, बहुत ही कम। इसके साथ ही यहाँ पर अब हम ले रहे हैं टमाटो केचप।
एक से 2 चम्मच यहाँ पर मैं टमाटो केचप का इस्तेमाल कर रही हूँ। उसके बाद लेंगे ग्रीन चिली सॉस। बहुत ही अच्छा सा एक चिली सॉस का फ्लेवर आएगा, तो थोड़ा सा डालें, बिल्कुल बहुत ही कम हमने यहाँ पर चिली सॉस डाला है। एक छोटा चम्मच हमने यहाँ पर ग्रीन चिली सॉस का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो अपने पसंद की कोई भी सॉस इसमें डाल सकते हैं। इसकी जगह पर आप यहाँ पर मेयोनीज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी एक बढ़िया सी जो स्टफिंग है वो बन करके रेडी हो गई है। तो देखिए अब इसे हम कर देते हैं साइड और चावल से जो हमने शीट्स रेडी करी हैं इस रेसिपी के लिए वो ले लेंगे और इसके ऊपर हम एक चम्मच के बराबर ये स्टफिंग रखेंगे। बहुत ही कम आपको रखनी है क्योंकि हमने इसके बहुत छोटे-छोटे से पीसेस बनाए हैं और छोटे-छोटे से हम इसके आज पिज़्ज़ा पॉकेट्स बना करके रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, आपने इमेजिन भी नहीं किया होगा कि रात के चावलों का इस्तेमाल करके बचे हुए आप इतनी ज़्यादा टेस्टी और यूनिक सी रेसिपी ट्राई कर सकते हो। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, सबको पसंद आएगी। शाम में आप इस स्नैक को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से फोक की हेल्प से हमने इसके ऊपर निशान भी बना दिए हैं और इससे अच्छे से मर्ज कर दिया है ताकि हमारी स्टफिंग बाहर ना आए बिल्कुल भी। अब आपको यहाँ पर एक स्टेप और करना है, तो आप यहाँ पर ले लें कॉर्नफ्लावर या फिर मैदा। इसमें आपको इन सारे पीसेस को इस तरह से कोट करना है। बेसिकली अगर हम इससे कोट कर लेंगे ना तो हमारी जो स्टफिंग है ऊपर से बाहर नहीं आएगी और हमें एक क्रंची सी ऊपर की इसकी लेयर मिल जाएगी। नॉर्मली आप ब्रेड क्रम्ब से भी इसे कोट कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा तामझाम हो जाएगा, इसलिए मैं आज आपको सिंपल सा तरीका बता रही हूँ कि आप इसे अच्छे से कोट कर लें इस तरह कॉर्नफ्लावर या मैदे में। तो देखिए सारे के सारे पीसेस हमने इसी तरह से इसमें कोट कर लिए हैं। अब तेल को मैंने गरम कर लिया है। तेल आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा गरम नहीं लेना है, बस मीडियम फ्लेम पर आपको तेल को गरम करना है। जब तेल अच्छे से गरम हो जाए, देख सकते हैं इसमें अच्छे से यहाँ पर बुलबुले निकल रहे हैं। इस तरह का जब आपको तेल का टेम्परेचर मिल जाए तब आप एक एक करके इस नाश्ते के पीसेस को डाल सकते हैं। अगर आप बहुत ही तेज़ तेल में इसे डाल देंगे तो हमारा जो अंदर का स्टफिंग है ना बिल्कुल कच्ची रह जाएगी, इसलिए आपको इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। एक बारी आप इसे डालें, 2 से 3 मिनट तक आप इसे इसी तरह से पकने दें। आप बिल्कुल भी इसे किसी भी चम्मच या कुछ भी नहीं लगाना है, बस इसी तरह से इसे पकने देना है। उसके बाद जब आपको पलटना हो तो आप एक फोक की हेल्प लें, उसी से आप इसको पलटें। आप देख सकते हैं कि चीज़ कैसे बाहर आ रहा है और एक साइड से इसमें हल्का सा ब्राउनिश कलर आ चुका है, तो इसीलिए इसके बाद हम इसे पलटेंगे। जब तक ये फॉर्म नहीं हो जाते हैं, यानी कि हल्के से सिक नहीं जाते हैं ऑयल में, तब तक आप इसे बिल्कुल भी ना पलटें, वरना ये टूट भी सकते हैं।
आप देख सकते हैं दोनों साइड से ये बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। दोनों साइड से जब इसमें बहुत ही अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाएगा तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और फ्रेंड्स, इसे फ्राई करने में आपको पाँच मिनट का टाइम लगेगा। और देखिए कितने बढ़िया सा कलर आ चुका है इसके ऊपर। अब एक टिश्यू पेपर के ऊपर हम इसे निकालेंगे। टिश्यू पेपर पर हम इसलिए निकाल रहे हैं कि जितना भी एक्सेस ऑयल होएगा वो सारा का सारा ऑयल पेपर में आ जाएगा और हमें बहुत ही अच्छे से यहाँ पर हमारे स्नैक्स बन के रेडी हो जाएंगे। तो देखिए कुरकुरे कुरकुरे से स्नैक्स बन के रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स। आप इसे गर्मा गर्म एंजॉय करें कोक के साथ, बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। आप बाहर के चीज़ वगैरह, पिज़्ज़ा वगैरह खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। इस तरह से जब आप घर पर चीज़ की ये रेसिपी ट्राई करेंगे, वो भी रात के बचे हुए चावलों से। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लग रही है प्लीज़ मुझे बताएं। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।